पिटा आपकी सतथी defination है definition of Q की Q की परिफ़ाशे क्या है च्यू क्या है Q is a solid figure Q क्या है it has 6 faces 12 ages and 8 claps इसकी भी to oy Stuart की तरह 6 face होते है 12 ages होती है और 8 vertex होती है लेकिन कि difference है जो इसको फ्यूबर को आपस में अलग करता है वो क्या है? It all ages are equal कहने का मतलब है कि इसकी जितनी भी ages है कितनी ages हैं फ्यूबर भी होती हैं 12 तो इसके 12 ages जो होती है वो क्या होती है? अगर उसकी एक साइड अगर 3 है तो उसकी बाकी साइड ने साइड ये वाली सारी क्या होंगी? 3 होगी, तो इसकी जितनी भी जैसे आपके स्वेयरे स्वेयर की 4 साइट बराबर होती है, इसी तरह के जो Q होता है, उसकी 12 साइट होती है, ये 12 की 12 साइट आपस में बराबर होती है, ठीके, तो Q क्या है, Q is a solid figure, it has 6 faces, 12 ages and 8 vertex, its all ages are equal, क्या Q is a solid figure है, जिसकी 6 face होती है, 12 ages होती है और 8 vertex होती है, और इसकी जितनी भी ages होती है, ये 12 ages होती है, ये 12 ages होती है, जिसकी 12 ages होती है, इसकी 12 ages होती है, इसकी 12 ages होती है, इक्वाल होती है, इक्वाल होती है, बराबर होती है, I hope आपको यह दोनों definition समझ में आगी होगी आपको यह दोनों definition अपनी कोपो में write down continue है आज के लिए इतना ही Have a wonderful day, Peter